Hello everyone, this is Ritu and welcome to study more knowledge. तो CTET के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम सॉल्व कर रहे हैं और इन वीडियोस में हम डिस्कस करते हैं सोशल साइंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को विद एक्सप्लेनेशन। तो ये क्वेश्चंस की सीरीज़ है हमारी दिसंबर 2022 और जनवरी 2023 में जो आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम्स हुए थे, और इन क्वेश्चंस की अगर आप प्रैक्टिस करते हैं रेगुलर तो इससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलता है, आपकी प्रिपरेशन बेहतर होती है और आने वाले CTET के एग्ज़ाम्स में आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे। You can also follow me in social media, Facebook page, Insta ID and Telegram channel, link आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। क्वेश्चन है जिसमें कि असर्शन और रीज़न दिया गया है, हिंदी में है और अभी आगे देख लेते हैं इंग्लिश में भी इसको। यहाँ पर आपको ऑप्शंस भी दिख जाएंगे और सही ऑप्शन देख लेते हैं क्या रहेगा। असर्शन और रीज़न सॉल्व करने का तरीका मैंने बताया था, पहले देखते हैं कि दोनों स्टेटमेंट सही हैं या नहीं और उसके बाद देखते हैं दोनों का आपस में जो रिलेशन है वो बन रहा है कि नहीं, उसके बाद फिर इसका आंसर किया जाता है। तो सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा फर्स्ट, दोनों ही यहाँ पर स्टेटमेंट सही हैं और R is the correct explanation of A. जो रीज़न दिया गया है वो बिल्कुल सही दिया गया है। तो देख लेते हैं स्टेटमेंट्स को। ईवी रामास्वामी नायकर और पेरियार मनु संहिता, भगवत गीता और रामायण जैसे ग्रंथों के आलोचक थे। तो ये बात बिल्कुल सही है, ये दो विद्वान ऐसे थे, ये सुधारक ऐसे थे, ईवी रामास्वामी नायकर और पेरियार। ये जो हमारे प्राचीन ग्रंथ हैं मनु संहिता, भगवत गीता और रामायण, इनके आलोचक थे। और रीज़न दिया गया है क्यों ये आलोचक थे, क्यों इनकी निंदा करते थे इन ग्रंथों की। तो रीज़न दिया है कि पेरियार ने देखा कि ये ग्रंथ निम्न जातियों के ऊपर उच्च जातियों और महिलाओं के ऊपर पुरुषों का वर्चस्व स्थापित करने के लिए उपयोग में लाए जाते हैं, क्योंकि इनमें कुछ ऐसा ही वर्णन दिया गया है कि निम्न जाति के ऊपर उच्च जातियों का वर्चस्व है और महिलाओं के ऊपर पुरुषों का वर्चस्व है, मतलब एक तरह से अधिकार होता है ना, कंट्रोल होता है। तो ये दिया गया था इन ग्रंथों में, इसी वजह से ये इनके आलोचक थे, कटु आलोचक थे कि भाई ये जो है एक तरह से इन चीज़ों को बढ़ावा दे रहे हैं। तो यहाँ पर बेसिकली दोनों सही भी हैं और कारण भी सही दिया गया है। किस गवर्नर जनरल ने घोषणा की थी कि बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल राजा होंगे? क्योंकि आप सभी जानते हैं जो बहादुर शाह जफर हैं मुगलों के अंतिम शासक थे ये, इसके बाद कोई भी शासक नहीं बना था। वो उसका रीज़न यही था, ये जो गवर्नर जनरल थे इन्होंने घोषणा पहले ही कर दी थी कि ये अंतिम मुगल शासक होंगे बहादुर शाह जफर। और क्योंकि मुग़ल सत्ता जो है एक तरह से इसमें कोई जो पावरफुल सम्राट नहीं आया था, तो इसीलिए धीरे धीरे इसका पतन ही हो गया था लगभग इस टाइम तक। तो यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट। तो लॉर्ड कैनिंग ने ये घोषणा की थी कि बहादुर शाह जफर जो है अंतिम मुग़ल राजा होंगे, क्योंकि पेंशन इस वक्त दी जा रही है मुग़ल शासकों को।
अब देखो यहाँ पर जो है इन्होंने डिटेल में ये दिया है, 1856 में गवर्नर जनरल कैनिंग ने फैसला किया कि बहादुर शाह जफर आखिरी मुगल बादशाह होंगे। अब देखो इनको क्या करना पड़ रहा था, मुगल शासक जो थे उनको ये पेंशन देनी पड़ रही थी, इनको खर्चा हो रहा था एक्स्ट्रा। अभी इन्होंने पहले ही घोषणा कर दी कि भाई ये जो शासक हैं ये लास्ट शासक होंगे और इसके बाद जो है किसी को बादशाह नहीं माना जाएगा, बल्कि उनको केवल राजकुमारों के रूप में मान्यता दी जाएगी। निम्नलिखित में से किस भाषा में केसरी अखबार छपता था? तो यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा थर्ड, मराठी लैंग्वेज में ये केसरी अखबार छपता था। तो ये था केसरी अखबार, और ये किसने स्टार्ट किया था ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। वैसे तो ये नहीं आया पूछा जाएगा आपसे, लेकिन ऐसी जनरल knowledge के लिए मैं जानना चाह रही हूँ। देखते हैं कौन कौन कमेंट करके बताता है मुझे। संपादक पूछते हैं, बेसिकली कहते हैं कि संपादक इसका कौन था, तो वो आप मुझे कमेंट करके बताना। निम्नलिखित में से किस एक्ट से भारतीय संविधान द्वारा काफ़ी संख्या में प्रावधान लिए गए हैं? तो यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, 1935 एक्ट जो है इससे जो है काफ़ी संख्या में प्रावधान लिए गए हैं जो भारतीय संविधान है उसमें। तो क्योंकि देखो मोटे मोटे तौर पर देख लो, वैसे ये पूछा नहीं जाएगा डिटेल में, बस मैंने आपको जानकारी के तौर पर ये लिख दिया है। तो इसमें से भारतीय संविधान में काफ़ी सारे प्रावधान जो हैं लिए गए हैं, और तो ये यहाँ पर मोटे मोटे तौर पर देख सकते हैं आप। तो आप देखोगे यहाँ पर तीन सूचियाँ जो है, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, ये भी संविधान में देखने को मिलता है। कई सारी चीज़ें हैं जो कि केंद्र और राज्य के बीच जो पावर का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है वो भी आपको पता है। तो कई सारी चीज़ें हैं जो कि इससे 1935 के एक्ट से भारतीय संविधान में ली गए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि ली गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? यहाँ पर एक तरफ दिए गए हैं प्लैनेट्स और एक तरफ दिए गए हैं चंद्रमा की संख्या। कौन से ग्रह के पास कितने चंद्रमा हैं? चंद्रमा से मतलब है कि उपग्रह कितने हैं। उपग्रह होते हैं जो ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, जैसे कि चंद्रमा जो है वो पृथ्वी का चक्कर लगाता है, तो इसी आधार पर हम चंद्रमा ही सभी को कहते हैं जो कि प्लैनेट के जो उपग्रह होते हैं, ग्रहों के जो उपग्रह होते हैं जो उनके चारों ओर चक्कर लगाते हैं, हम उनको चंद्रमा ही कहते हैं। तो यहाँ पर हमें बताना है ग्रह जो हैं उनके चंद्रमा की संख्या कितनी किसकी है, मतलब कितने। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया हमसे कौन सा जो है करेक्टली मैच नहीं है।
तो यहाँ पर सही ऑप्शन देख लेते हैं। ये देखो क्वेश्चन जो है थोड़ा गड़बड़ है। गड़बड़ कैसे है, इन्होंने यहाँ पर ऑप्शंस नहीं दिए, क्योंकि ये देखो ऑफिशियल क्वेश्चन है CTET का और ऑफिशियल आंसर भी है, तो 2 3 4 जो है इसमें सही सुमेलित नहीं है। वैसे यहाँ पर होना चाहिए था कौन सा सुमेलित है, तो तब एक हमारा होता मंगल। जो मंगल ग्रह है उसके चंद्रमा की संख्या 2 है, बाकी सभी जो हैं इनके चंद्रमाओं की संख्या जो है गलत दी गई है। अभी तो इनकी सही संख्या देख लेते हैं हम कितनी होनी चाहिए। तो मंगल ग्रह जो है उसकी तो 2 है, हमने देख ली, ये रही मंगल ग्रह की। सूर्य के चारों ओर परिक्रमा जो करता है ये, इसमें इसको 687 दिन लगते हैं। ये जो जानकारी है इसके साथ ही थी तो इसलिए मैंने ले ली। ये बृहस्पति जो ग्रह है उसके जो आपको चंद्रमा दिए गए थे 53 दिए गए हैं वहाँ पर, लेकिन 53 नहीं है बल्कि 79 है चंद्रमा, इसके ध्यान रखेंगे। यूरेनस जो है, यूरेनस के चंद्रमाओं की संख्या है 27, वहाँ पर कुछ और संख्या दी गई थी। और नेपच्यून जो है, नेपच्यून के चंद्रमाओं की संख्या है 14, वहाँ पर भी अलग दी गई थी। तो इसीलिए 3 ऑप्शन जो हैं वो सही सुमेलित नहीं है। अभी एट करंट टाइम में अगर मैं बात करूँ तो चंद्रमाओं की संख्या सबसे ज़्यादा किसके हैं, शनि के पास हैं। पहले बृहस्पति के पास थे ज़्यादा, बृहस्पति के बाद जो शनि के चंद्रमा हैं 20 चंद्रमा जो है नए मिले उसके बाद उसकी संख्या ज़्यादा हो गई, मेरे ख्याल से अभी 82 है। तो यहाँ पर इन पॉइंट्स को ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर असर्शन और रीज़न का ही है और सही ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है यहाँ पर कौन सा सही होगा। ये हीट जोन से लिया गया है और हीट जोन्स मैं आपको बहुत बार करवा चुकी हूँ क्वेश्चंस के थ्रू भी, वैसे भी करवाया है चैप्टर में भी। और कहीं भी डाउट होता है देखो लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड लाइंस जो हैं वो अच्छे से कवर कर लेना, इससे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके कवर हो जाएंगे ज्योग्राफी के। सही ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट, दोनों यहाँ पर सही हैं और एक्सप्लेनेशन भी सही दी गई है। क्वेश्चन है मतलब देख लेते हैं कथन जो दिए गए हैं कौन से दिए गए हैं। उत्तर ध्रुव वृत्त जो आर्कटिक सर्कल है और उत्तरी ध्रुव के बीच के क्षेत्र में बहुत ठंड होती है। अभी ये जो एरिया है ये मैं आपको भी दिखाऊंगी कौन सा ये एरिया है। तो ये बात बिल्कुल सही है, ये हमारा सबसे ठंडा एरिया होता है, ठंडा रीजन होता है सबसे जो ऊपर होता है ग्लोब पर। अगर आप देखोगे ग्लोब पे, ये तो है पोल हमारा, ये पोल और सर्कल के बीच की बात की गई है, ये वाले एरिया की बात हो रही है यहाँ पर। यहाँ पर बहुत ठंड होती है। रीज़न क्या दिया है, क्यों ठंड होती है इतनी, कि सूर्य की किरणें हमेशा तिरछी होती हैं और कम ऊष्मा देती हैं। तो ये बात बिल्कुल सही है। सूरज जो है कुछ इस तरह से उसकी किरणें जब आती हैं तो सूरज की जो किरणें हैं सबसे ज़्यादा यहाँ पर पड़ती हैं। अब ये बीच वाला रीजन जो है ये इक्वेटर है, इक्वेटर के आसपास वाला जो रीजन है ये वाला, यहाँ पर सबसे ज़्यादा गर्मी मिलती है क्योंकि सूरज की जो किरणें हैं वो सीधी यहाँ पर पड़ती हैं। लेकिन ये जो एरिया है यहाँ पर सूर्य किरणें तिरछी हो जाती हैं तो इस वजह से कम गर्मी मिलती है। तो यही रीज़न है कि जहाँ पर सबसे ज़्यादा ठंड पड़ती है।
तो दोनों सही हैं और एक्सप्लेनेशन भी सही दी गई है। तो देखो कुछ इस तरह से आप इसको देख सकते हो। यहाँ पर जहाँ पर सीधी किरणें बिल्कुल पड़ रही हैं, देखो डायरेक्ट सनलाइट यहाँ पर जा रही है, इस एरिया में इक्वेटर वाला जो रीजन है ये टोरिड जोन कहलाता है, ये उष्णकटिबंध कहलाता है। यहाँ पर गर्मी भी ज़्यादा पड़ती है, यहाँ पर बारिश भी ज़्यादा होती है। इसके बाद ये मध्यम तापमान वाला आ जाता है एरिया, जहाँ पर सूर्य की किरणें ना तो ज़्यादा सीधी पड़ती हैं और ना ही ज़्यादा तिरछी पड़ती हैं, तो यहाँ पर मध्यम तापमान रहता है। ये वाला एरिया भी कुछ इसी तरह का है, यहाँ पर भी मध्यम तापमान रहता है। अब आता है ये वाला एरिया। अब ये वाला चाहे ऊपर वाला एरिया हो या तो फिर नीचे वाला एरिया हो, ऊपर वाला तो नॉर्थ पोल के आसपास रहता है ये एरिया, और ये नीचे साउथ पोल के पास वाला एरिया है। इसको अंटार्कटिक सर्कल कहते हैं, इसको आर्कटिक सर्कल कहते हैं। तो ये जो एरिया है इनमें बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है और रीज़न यही है कि जो सनलाइट है वो तिरछी पड़ती है, तो इसी वजह से यहाँ पर गर्मी कम मिलती है। तो जब हमारे यहाँ पर सर्दी होती है ना, तो वैसे हम फ्रीजिड जोन में तो आते नहीं हैं, लेकिन हमारा जो है ये वाला एरिया है, हमारा आधा भारत तो उष्णकटिबंध में आता है, आधा आता है शीतोष्ण कटिबंध में, क्योंकि कर्क रेखा ये बीच से जा रही है ना भारत के। तो हमारे यहाँ पर जो सर्दी में आप देखते हो ना, सर्दी में जो सूर्य की किरणें हैं वो पूरी तरह नहीं पड़ पाती हैं ऊपर हमारे यहाँ पर, तो इसी वजह से थोड़ा आपने देखा होगा हल्की हल्की धूप रहती है अक्सर सर्दियों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य पूर्व में उदय होता है क्योंकि, उसका रीज़न क्या है? सूर्य पूर्व में उदय होने के कारण क्या है? तो हालांकि वैसे उदय तो होता नहीं है, बट क्योंकि पृथ्वी मूव करती है तो इसलिए हमें लगता है कि सूर्य उगता है। तो यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा सेकंड, पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है। अब देखो पृथ्वी मूव कर रही है तो कुछ इस तरह से। अब देखो जब ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा पृथ्वी का, तो ये सबसे पहले आएगा सूर्य के सामने, पूर्व वाला हिस्सा, तो इसलिए ऐसा लगता है कि सूर्य जो है पूर्व से उग रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है ये, और टाइम का कॉन्सेप्ट अगर आपने समझा है तो आप इसको ईजिली कर पाएंगे, अदरवाइज इसमें आपको दिक्कत आएगी। बाकी मैं आपको समझा दूंगी कैसे करना है इसको। यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, भारत में केंद्रीय सरकारी कार्यालयों के खुलने का समय पूर्वाह्न 9 बजे, यानी कि सुबह के 9 बजे है, ये कह सकते हैं हम, जो भारतीय मानक समय है। चंडीगढ़ के पास 76 डिग्री 45 मिनट पूर्व देशांतर पर, ईस्ट की तरफ, यानी कि मतलब पूर्व देशांतर ही हम बोलते हैं इधर वाला जो टाइम जोन होता है उसमें। और कोलकाता के पास 88 डिग्री 15 मिनट पूर्व देशांतर क्रमशः पर स्थित केंद्र सरकार की कार्यालय को खुलने का स्थानीय समय क्या होगा? देखो वैसे तो जो हमारा भारत का मानक समय है वो 9 बजे ही रहेगा हर जगह पर, लेकिन हमें इसके अकॉर्डिंग बताना है। अगर हम मानक समय के अनुसार ना चलें तो हम मतलब इन जगहों पर क्या टाइम रहेगा। तो हमें क्रमशः दोनों का बताना है, यहाँ पर क्या टाइम होगा और यहाँ पर क्या टाइम होगा। देखो टाइम यहाँ पर कैलकुलेट करने के लिए आप क्या करोगे, अब आपको पता है भारत का मानक समय क्या है, 82.5 डिग्री। 82.5 डिग्री पर जो भी टाइम होगा वही टाइम हमारे पूरे भारत में मान्य होगा। तो यानी कि 9 अगर बजे हैं तो 9 बजे ही मान्य होगा, लेकिन अगर हम डिग्री के हिसाब से कैलकुलेशन करें तो हमें उस हिसाब से बताना है। तो अब हम क्या करेंगे, तो हमारा जो 82.5 डिग्री है, 82.5 डिग्री, देखो हम इसको इस तरह से भी लिखते हैं 30 मिनट करके, और हम इसको कुछ इस तरह से भी लिखते हैं। देखो ये 30 मिनट हम इस तरह से लिखते हैं, प्रोनाउंस करते हैं हम इसे 30 मिनट, लेकिन ये 30 मिनट नहीं काउंट करते हम इसको। इसका मतलब होता है आधा डिग्री, इसका मतलब आधा डिग्री होता है। 1 डिग्री is equal to कितना होता है, 4 मिनट, तो आधा डिग्री is equal to होगा 2 मिनट। तो जब हम इसे मिनट में कन्वर्ट करेंगे तो हम 2 मिनट इसको काउंट करते हैं। तो अभी यहाँ पर हमें क्या करना है, 82.5 डिग्री जो है इसमें से हमें ये डिग्री माइनस करके वो टाइम निकालना है। अगर मैं इस टाइम को, इस डिग्री को माइनस करती हूँ इसमें से, तो ये आएगा हमारा लगभग -5 डिग्री 45 मिनट। और अगर मैं 82.5 में से इसको माइनस करती हूँ, एक्चुअली हमें दोनों का अंतर निकालना है, तो अंतर अगर हम निकालेंगे तो अंतर आएगा ये हमारा -5 डिग्री 45 मिनट, और अंतर दोनों का ही ये 88 डिग्री 15 मिनट और 82 डिग्री 30 मिनट का अंतर जो हम निकालेंगे ये आ जाएगा प्लस में। प्लस वैसे हम लिखते नहीं हैं, तो ये प्लस में आ जाएगा 5 डिग्री 45 मिनट। अब जब हम इसको मिनट में कन्वर्ट करेंगे तो मिनट में ये लगभग हमारा कितना बनेगा, ये 27 मिनट बन जाएगा। मिनट में 27 मिनट बन जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, क्योंकि हमें जो मानक समय रेखा है उसके वेस्ट का और ईस्ट का जो टाइम है ये हमें निकालना है। तो वेस्ट में 27 मिनट क्या करेंगे हम, उसमें से टाइम में से माइनस कर देंगे 9 बजे में से, और जो ईस्ट वाला टाइम है उसमें प्लस कर देंगे। तो इस तरह से हमारा कितना बन जाएगा, सॉरी ये जो है ना हमारा 23 मिनट है, ये 23 मिनट है, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ। तो कुछ इस तरह से ये इसका आंसर ऑप्शन 4 निकल के आ जाएगा। देखो यहाँ पर भी आप दोबारा से इसको देख लो, हमें जो है ये मानक समय रेखा का टाइम दिया गया था और हमें निकालना था चंडीगढ़ का और कैलकटा का। कैलकटा यहाँ पर है, चंडीगढ़ यहाँ पर है। तो ये लगभग 5 डिग्री 45 मिनट का डिफरेंस है और यहाँ पर भी 5 डिग्री 45 मिनट का डिफरेंस है। उसके हिसाब से हमें टाइम बताना था। वैसे तो जो भारत का मानक समय है हर जगह पर वो एक ही होगा, लेकिन हमें डिग्री के हिसाब से कैलकुलेट करना था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्कन पठार अपने पश्चिमी भाग पर कौन सी भौतिक विशेषता से जुड़ा हुआ है? तो यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा थर्ड, सह्याद्री। सह्याद्री को पश्चिमी घाट भी कहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो वेस्टर्न घाट यहाँ पर है, इसको सह्याद्री भी कहा जाता है, और ये है डेक्कन प्लेटू। तो डेक्कन प्लेटू जो है ये जुड़ा हुआ है वेस्टर्न घाट से। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर आपको एक तरफ दिया गया है मतलब कौन सी चीज़ें जो हैं, कौन से जो खनिज हैं वो आपको कौन सी शैलों में मिलते हैं। तो यहाँ पर सही ऑप्शन से पहले पहले इंग्लिश देख लेते हैं, और सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा हमारा फर्स्ट ऑप्शन। फर्स्ट ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम मिला देंगे इसको, ए को हम फोर्थ से मिला देंगे। मार्बल जो है मेटामॉर्फिक रॉक में मिलता है, सैंडस्टोन सेडिमेंट्री रॉक में मिलता है, और कोल जो है फॉसिल फ्यूल्स में मिलता है, और ये जो है कोल जो है फॉसिल फ्यूल की कैटेगरी में आता है मतलब, और ग्रेनाइट जो है ये इग्नियस रॉक्स की कैटेगरी में आता है। तो यहाँ पर आप इस रॉक साइकिल को भी देख सकते हैं, इस तरह से ये कन्वर्ट होते हैं एक दूसरे में। ये बलुआ पत्थर, ये ग्रेनाइट जो है कुछ इस तरह से हमें मिलता है, और फिर इस तरह की फॉर्म में इसको कन्वर्ट किया जाता है। किचन के शेल्फ वगैरह जो होते हैं वो इससे बनाए जाते हैं, और ये मार्बल कुछ इस तरह से मिलता है और इस तरह से कन्वर्ट होता है। तो ये थी हमारी आज की क्लास। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें चैनल को।